Hello Friends, जैसा कि हम लोग इससे पहले वाले स्रीज में A और N के प्रियोग को जाना, अब हम लोग इस स्रीज में दा के प्रियोग को जाने वाले हैं। दा को definite article कहते हैं, इससे निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध होता है। इसका प्रियोग singular तथा plural countable noun के पहले किया जाता है। जैसे द काईट लड़के द बोईज इत्यादी वैसी वस्तु जो दुनिया में केवल एक है उसके पहले भी दा कप्रियोग किया जाता है। जैसे आकास, द स्काई, गंगा, ताजमहल, द ताजमहल, etc. द के प्रियोग को हम लोग इन मॉडल सेंटेंस के द्वारा आसानी से समझ सकते हैं। घड़ी नहीं है, द वाच इस नियू, प्रिथ्वी गोल है, द आर्थ इस राउंड, तो इस प्रिकार फ्रेंड्स हमने दा के प्रियोग को देखा। तो इसी के साथ आज का ये स्रीज समाप्त होता है, मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, तिल देन, गुड़ बाए। झाल